नमस्तार, बंबई शहर से आपकी अधालत में आपको स्वाद रखते हैं इस कारिक्रम में हर सब्ता हम पेश करते हैं एक ऐसी हस्ती को जिससे आपने प्यार दिया, मान दिया, समान दिया, बड़ा बनाया और फिर जनता उससे सवाल करना चाहती है, इल्जामात लगाना चाहती है, उसके काम का हिसाब किताब लेना चाहती है इस कारिक्रम में हर सब्ता हम एक ऐसी शक्सियत को पेश करते हैं जनता के सवालों के बीच, जनता के सवालों के दाएरे में तो आईए चले एक ऐसी शक्सियत से मिलने, सवाल पूछने, इल्जामात लगाने आपकी अदालत में शिव सेना प्रमुक, बाला सहाप ठाकरे, जनता की अदालत में हाजिर हो जनता की अदालत में मुल्जम बाल ठाकरे पर आरोप है, कि इनकी राजनीती सामपर दायकता पर आधारत है बाला सहब जब आपने 1966 में शिव सेना की स्थापना की थी, तो उस समय आपने का था कि ये इसलिए एफसेना बनाई जा रही है कि महरास्टियन को सेकिंड क्लास का दर्जा मिल रहा है और आज 26 साल बाद भी जो आपकी पॉलिटिक्स है, वो इसी सेकिंड क्लास सिटिजन्शिप पर राधारत है आज आप कहते हैं कि हिंदू को इस देश में सेकिंड क्लास सिटिजन्शिप बनाया जा रहा है पहले गुजराचियों पर आपका हमला था, साउथ इंडियों पर हमला था, आज मुसल्मानों पर है यह सरसर गलत है, 66 मैं जबी मैंने शिवसन शुरू की, तो मैंने उनको अवान किया था, गुजराचियों को, कि आपके हाथ में लक्षमी हैं, और हमारे साथ सरस्वती हैं, और दोनों हाथ बटाएंगे, तो सिर्फ मारास्टा का नहीं, गुजराच का नहीं, पूरा देश क अबला हो जाएगा, और यह भी मेरा कहना था सभी लोगों को, कि आप आएंगे तो आपके साथ, और नहीं आएंगे तो आपके बिना, अगर हम चलते रहेंगे, और दुसरा जो आपका इल्राम है मेरे पर कि मैं मराच्छी लोगों के बारे में, यह मैंने शिवसन की, यह सच है, और जबी महारस्ट हुआ और इसके लिए भी हमें जगना पड़ा, लड़ना पड़ा, मुमबई मिलने के लिए, फिर भी मिलने के बाद भी हमारे लोगों को यहां नोकरे नहीं मिलती थी, और कुछ ने, और कुछ ने, तो फाइदा के इसका, क्यों कहें कि हम और आपने जो कहा के पहले गुजराची के बारे में मैं यह एक था, और अभी मैं मुसल्मानों के दुश्मन हो या खिलाफ हो, ऐसे भी कुछ बात नहीं है, कोई बात नहीं है, I want everyone to be nationalist minded, सवाल यह है कि, जो जितने लोग यहां रहते हैं, वो खुद को समझेंगे, कि हम यह देश के रहने वाले हैं, ना हम हिंदू है, या मुसल्मान है, या क्रिश्चन और कोई नहीं, जब यह कहते हैं, कि खुद हम मुसल्मान है, तो हमें कायना पड़ता है, कि हम भी हिंदू हैं, पहला सब सवाल यह था, कि आपकी जो politics है, उसका जो बेस है, वो कमिनलिजम है, अगर सांप्रजिक्ता नहीं हो, फिरका परती नहीं हो, तो आपकी politics ही नहीं चलेगी, कमिनल कुम नहीं है, पंडित जवाला नहरो भी कमिनल थे, मैंने किताब पड़ी कृष्ण मेनन की, और वहां उन्होंने लिखाता है, पंडित जवाला नहरो से कहा था, उन्होंने, कि आप हमेशा कहते हैं कि आप इंचर प्रदेश के रहने वाले हैं, हम मेरा UP करते रहते हैं, मगर वन्होंने याद दिला जी कि आप पंतप्रदान है, पोड़े हिंदुस्तान के, UP के नहीं, तो UP के बात होते तो अपंडित जवाला नहरो नहरो भी कमिनल थे, एक अभीमान के बात होती है अभी भाशावापांतर रिचना हो गही है तो हम क्या करें लेकिन आप ऐसी मामले उठाते हैं अगर जैसे बंबे में कभी किसी इशू पर लड़ने की बाताती है तो जितने इशू आप और आपकी शिफ से ना उठाती है वो फिर कम्यूनिटी से या जो एक शुर मैं आपको अभी ताजा हो दारन देता हूं जब 6 दिसम्बर को आयोध्या में बाबरी मस्जित कठाचा गिराया गया तो शिफ सन्ह ने सबसे आगे जाकर करें जंगार दिया हम ने गिराया और उसको बड़े गॉरव से उसको ओन किया गॉरोत है बलकुल इसमें कोई शरम क मंदिर ठार मंजिता हुपर आप लाया नियु ड्राइम गुद सताओं जाग ठाचा में जो फे जज अंब अड़े कि अइसेति के हमारे ब बूर की संस्रीत एप रगहते शूपी इर दंगित्टा और फ्रव niż थे एलगवर तो बड़ी शरम की बात है और आप ज्यादा पूछेंगे तो सिबे मेरे पीछे लगेगा इस तो सच क्या है बाला साथ जनता ये जानना चाहती है सच ये है कि इत्यास अब देखेंगे हिस्ट्री टेल सेज कि बाबर ने हमारे जितने मंदिरे थी और पूरे के पूरे मुस्लमान जितने आए यहां वो अकरबक थे और उनोंने पूरे हिंदू मंदिरे गिरा दी और उसके उपर मस्जिद खड़ी कि दी और अभी हम तो आजाद होंगे हैं हमारे करतव है कि जो मस्जिद है वो गिराने के बाद हमारे मंदिर हम वहां खड़े कर देंगे वैसा तो मैं चाहता हूँ कि यह मुस्लमान भी हमारे साथ शामिल हो जाए इस लड़ाई में मिशन में कोशिश तो यही होनी चाहिए कि सब लोग साथ मिलकर के लड़े कोशिश तो करते रहते हैं कोशिश हमारे शंकराव जी भी कर रहे हैं शांता ता कही से रहेगी सूवेस ता कही से रहेगी फिर भी मैं बम पढ़ते हैं क्या करें बम पढ़ते हैं उसके बाद में जो मेरे हून तू इंसाम का बैता है। वो क्या मानते इस पर हमारी पूरी एक्षिन कारवाई मने ज़र होती है। तो आप रिएक्षिनली है। हम क्या मार खाते रहेंगे। बं फटने के बाद हमके हाँ जोडेंगे। बई क्या आबास था। यह करें हम। अईसे बं तो हमने कभी देखे नहीं। जिवाली में भी नहीं। बहुत अच्छा वास्ता। बंने जाने के बात छोड़ दीजिए। हमने तो बंने फटाएं। जो बात हो रही हैं दंगा फसाद होता है। हम नहीं उतरते तो हिंदू मारे जाते। यह सच है। यह मैंने कह रहा हूँ, आम लोगों कही है। पूछो। लेकिन उस सारे से जो टेरर का आतंग का वातावरण खड़ा हो जाता है। ऐसे परिस्ति में टेरर होना ही चाहिए। नहीं टेरर होता तो खा जाते। पूरे के पूरे खा जाते। हिंदू राष्टर की आपकी संकलपना क्या है। और इसमें किन लोगों को जगा नहीं है। सभी मिसलमान दे रह सकते हैं। कुश्चन दे रह सकते हैं। मगर उनको मानना पड़ेगा कि सबसे पहले देश हमारा है। रूल अप दे लान्ड है। जो कानून है उनको मानना पड़ेगा। मस्जिद तो किर जागी है। लेकिन अगर गवर्मेंट जैसे अपने नस्यों भूलते कि हम मस्जिद फिर बान लेंगे। हमारे नस्यों राओं को नमाज पढ़ने के लिए कोई जगा निये तो मस्जिद बानने के उस हैं तो यह सब पॉलिटिक्स हैं और चुना में हम तो मत के गुलाम होते हैं वी आर दे सलेव रोट्स और इसलिए पूरा देश का मामला बिगर जा रहा है। और यह एप अपर जबूद क्या है। किसको खुश कर दे कि कोशिश करें किसको और क्यों पहले तो हमारे देश के किलाब कोई कोई कदम नहीं उठाना चाहिए NOT honestly it the cost of my nation mind you यह भी हमरे अमरे दुरण है और यह मेरा जो हिंदुत वहाए यह हमारा राष्ट्ट्व है और ये राष्टित वाजिस देश में बुना हो तो मैं बार-बार करूँगा, मरते तक आप उनके बारे में कह रहे हैं वह भ्यावना नहीं है उनके पॉलिटिक्स के लिए आप ये कर रहे हैं बस हम काम करेंगे समा सेवा करेंगे ये मेरा बचाने आपको मैं पॉलिटिक्स में ये बहुत नहीं मैं सिर्फ लड़ रहा हूं हक से मेरे देश के हालत देखने के बाद हमें इतना दुख होता है कि हमारा क्या रहा है अगर वो नमास पढ़ेंगे सदक पे तो फिर आप कहेंगे माहरती होना चाहिए सदक पे वो कहेंगे कि पाकिस्तान डे सेलेबरेशन में कोई जाएगा तो उसके खिलाफ अंदोलन करेंगे ये जो अगर वो लोग सामप्रदाइक हैं तो आप भी सामप्रदाइक हैं अगर वो लोग कम्मिल हैं तो आप भी कम्मिल हैं अगर वो लोग फिरका परसते हैं तो आप भी फिरका परसते हैं सवाल हैं कि शुरुआत हमेशा हुआ ये लोग करते हैं सुबूत है मेरे पास साथ नमाज पढ़ने के बारे में तो हम कभी रोकाने उनको वह जा सकते हैं मस्जिद में जा सकते हैं नमाज पढ़ सकते हैं इद या कही उनके चोहार होते हैं वो मना ना कर सकते है फिर भी जो भी रास्ते के बात आती है कैसे बरदाश करेंगे यह तुम्हारा धरम होना होगा तो हमारे भी धरम आ अिसे कोई छीजद में होना होगा या घर मे घर मे यह कोई चीज नहीं है कि धरम यह नहीं सिखा था कि बहुत चलो लोगों को तकलीफ दो मगर जब ये गवर्णनेंट की जो चाल है वो हमने देखी कि इतना होने के बाद भी पॉलिस वाले भी रूट बदलते हैं चलो ये नमाज पढ़ रहे हैं तो ठीक है रूट के बदला चलो अभी नमाज पढ़ने के बाद आप रूट बदलने लगे तो हम मारती शुरू करते हैं कि इस देश में तो सरो धर्म समवाओ हैं उनका भी एक हक है हमारा भी है उनका भी है चलो रास्ते पर एक कर देंगी बाद यह हमने जान बुच कर किया क्योंकि हमने कहने के बाद भी यह बात बढ़ती रही और जब यह बात वर्शाद बंगला तक यानि चीप मिनिस्टर के बंगले के लाम पर भी वो नमाज पढ़ना हो उनके शुरू किया तो ऐसा लगा कि क्या हिंदुस्तान है और यह पाकिस्तान पाकिस्तान में भी इतने उनकी फ्रीडम नहीं हो मिलती जो हमारे देश में मिलती है इसको कहते हैं बाला सब रियक्शनरी होना प्रती क्रियावादी अगर वो नमाज पढ़ेंगे तो हम महारती करेंगे यह पाणून है जो समधिधान सब्सक्राइब उनको भी मानना पड़ेगा यह जो बाबरी मजजिद का घाचा गिराया गए यह कानून मान कर गिराया गए सुपीम को पाणूर था Supreme Court छोड़ दीजे, वो court नहीं नमानता, उन्होंने क्या कहा था? Supreme Court ने ये कहा था, वो new construction नहीं होना होगा, तो हम ने खिये कहा, construction कहा गया, उदर construction नहीं हुआ, destruction हुआ, अभी कहा चाहिए, हमेशे ही वकिल लोग कहते, इंटरपेटिशन ये होता है, तो हमारे भी अभी तो खरिद करना पड़ता है, अगर आप चाहें कि जो दूसरे लोग हैं, वो कानून को माने हैं, तो सबसे पहले को मानना पढ़ेगा, देखना पड़ेगा, जो हमें हिंदुों को पाकिस्तान में नहीं मिलता, बंगला देश में नहीं मिलता, और किते अरब राष्ट कि आप पुखनें, नहीं करते हैं, यह सच कि हमारे मंदिरे, यानि कि सोमनात मंदिर की बात करें, दो बार ऋर्च कि गरा दिया गया है, और पंडिद मेरा नहीं, बगर फूरें वह सरदार वाले पत्तल था हैं, इसलिए हमारा मंदिर्श कि हो गया है, जो बहुत हम और जो ह आप Hinduism की पूरी परिवाशा बदल देंगे परिवाशा बदलने का क्या सवाल है पीता बदलने से कोई यह नहीं होता है फरकने पड़ता है लड़का लड़का ही रहता है क्योंकि यह जो 5000 साल पुरानी संस्कृती है जो पूरे दुनिया में जो रस्पेक्ट है Hinduism की एक Hindu की व पड़ेगा पांच हजार साल के बात मैंने करना करना चाहता हूं मगर वो जो है वो है मैं प्रामिनिस्टर बनता तो इस सवाल भी में उठता शिव सिना प्रमुख पार ठाकरे पर कुछ और इल्जाम कुछ और सफाई कुछी देर में इंतजार कीचिए और अब बारी है आपकी अदालत में बाला सब ठाकरे पर अगली आरूप की मुल्जम बाल ठाकरे पर जेंपा का इल्जाम है कि इन्होंने बंबई में क्रिमिनलाइजेशन अफ पॉलिटिक्स को बढ़ावा दिया है अब बंबई आपके नाम से कापती है आप इस बात को मानते हैं कापना ही चाहिए शेर को बरेने तो कह चुवा को डरे तो ठीक है कापना है तो राजनितिक है अंदर जो को लोग है वो कापते है तो मज़े बड़़ खुश होती वो इसलिए कापते हैं अबाला साब क्योंकि जो क्रिमिनल्स है ऐसे लोग है जो शिर्षणा के नाम पर लोगों से पैसा एटते हैं एक्स्टॉर्शन करते हैं उसको आप अच्छा मनते हैं और क्या चाहिए लोग कहते हैं कि पुलिस भी डरती है आपसे अभी पुलिस वाले को मैं कोई इंस्पेक्टर नहीं हूँ और कोई नहीं तो मेरी मुलाकत अप ले रहे और यहने कि मुझरम मैं हूँ यहां आप यह मानते हैं कि पुलिस वाले भी शिर्षणा के लोगों से अनलमीश बिस वाले छंया हैं कि मैं हाथ में हाथ बिटा के चल रहां हूं उनके साथ वह हमारे साथ हैं वह Вीट सच नहीं यह बिलकुल नहीं और जो आपने क्रिमिनल्स को जगा दी पार्टी में इसे बहुत सारे लोग हैं जो को क्रिमिनल वार में यो लोग नाम तो ले लो एक किम नाम की आदमी थे एक किम थापा के बात करें तो इससे पहले ये थापा एक बड़ा अच्छा कबड़ी प्लेयर था और जब ही मैंने उ अपने इस वक्त वकड़ी प्लेयर था वो तो गुना नहीं था इसके बात थापा बिगड़ गया और आप इल्जम लगा जा रहे हैं रमेश मोरे विठल चवान नहीं ये ये जब तक मेरे सामने को बात नहीं थी तो मैं इसे मैं कैसे ये कारवाई करो आप ही कहना चारहें क अपने कि शिफसेना से जितने लोग असोसियेटेड हैं उन में से कोई क्रमिनल नहीं है किसका किसी गैंक से कोई संब नहीं है सब दूत के धुले तो कोई भी नहीं होता है आप सुबूद लाएंगे कि कोई भी मेरा नेता भी कोई रिष्टा है गैंस्टर वालों के साथ औ अद्वानी के लेंगेज में क्या कहूं उसके लवज में मैं कहूं ते डिफरेंस बिट्विन ब्रिफ के सना सुटकेस कैनी बारा साब अगर विदाव करॉक्शन यू कैनाट फाइट इलेक्शन इतने मंगी हुई है तुमारी चुनावी बात कि एक करोड तक जबी आप अच्छा करते है तो आप MP शेप यहने के खाज़ार यहने के MP का चुनाव लड़ सकता है और वैसे तो देड़ लाख में आपको यह चुनाव लड़ना चाहिए ओके I pay this amount to Mr. Narsiva Rao and let Mr. Narsiva Rao fight his election whenever it is going to be well I will pay for that I will stand that expense This hypocrisy मुझे पसंद नहीं है बिलकुल नहीं है मैं माता हो कि मुझे दुग भी होता है कभी काटा भी चुपता है तो क्या करें गुलाब को तो पकड़ना ही होता है तो आप चेस्टिफाई कर रहे है कि रमिनालेशन को I am not just करें यह पूरे के फूरे उपर से नीचे तक उपर वाले कहते है नीचे शुष्रुओत होता है नीचे वाले उपर कर ripping आ हो है तो हम क्यों नहीं करें ये रही हैं यह सही है प्राइमिर्स स तो आप कहेंगे तो यह वह फिनॉमिना हो रहा है अभी तो सब खाते हैं, तो मैं थोड़ा भी जड़ा साइड़ीश कोई हो, स्विट जिश तो भूल जाईए, मगर तो करनी पड़ती, इस पर एक अच्छी गवर्मेंट लानी पड़ेगी, आपको मालूम है, बिच्टेटर्शिप चाहिए, बैने वगन डिक्टेटर्शिप, मगर चाहिए, नहीं तो ये निपटना मुश्किल है, जो भी डंगा पसाद होते हैं, मोर्चे निकलते हैं, तो सबसे आगे युवा पेरी होती है, उसके आगे, तो आप यूद को क्या मेसि देना चाहेंगे, बी मिलिटन्ट, यस, क्योंकि अभी युवा की स्थिति दिल्ली में कैसी हुई तो आपको मालूम है, बिचारे बिट्टा बच गया, और वहां तो दिल्ली शोर बैठते हैं, शंकर और चवान वहां होते हैं, पाइलेट होते हैं, नरिशिवा राभी वहा पारी हिफाज़त नहीं करते हैं, तो आप क्या करोगे, और आवरतों के उपर बलातकार हो रहा हैं, कानून क्या कर रहा हैं, नोबड़ीज मुविंग फ्रील इन इस कंट्री, एवरीवन इस अंडर टेंशन, आप भी टेंशन में होंगे, तो इदर तो बं नहीं फटेगा, इदर तो कुछ नहीं होगा, यानि क्या यह जीवन है तुमारा, और इसके लिए मेरे में में जो तुफान आता है, यह आता है कि मैं बड़ो कोड़ा बात करता हूं, कि मैं बरदास्ट नहीं कर सकता हूं, क्या हत्यार नहीं लेंगे, तो भी मर जाएं नहीं वाले हैं, गव कि देश्ट का यह रक्षा हो जाएगी, यह मैं बीचार है, बाला सभा समस्ते है कि अतियार का जवाब अतियार से देंगे तो उससे समस्याओं का हल हो जाएगा, हाँ, क्योंकि शिवाजी महाराज अवजल खान को मिलने के लिए है, पंचा पहन के हाथ में डंडा लेके बक इसलिए बजगे हैं, और कही हम आए हमें कोई ऐसा सुक शाम से सम नहीं सो सकते ना रह सकते हैं, तबी क्या करो, यह मेरा इशारा है, जितने बात यह मैंने की, तो मैं कोई जोचिशने हूँ, ना कोई मैं पामिस हूँ, मैं था तो काल्टनिस्ट, और मैं कुछ बन गया, फ I said in 1980 that Indraji will be killed and she was killed in 84. I said that this boy that is Raja Gandhi will be killed by Tamilian tiger and he was killed by Tamilian tiger, why? इसमें इमोषन कॉछ नहीं होता है… उसमें इमोशन कुछ नहीं होता है? नहीं नहीं, इमोशन क्या होता है? वो न्यूस पर आदारित होता है जैसे न्यूस वैसा कार्टून उसमें कोई कविता, उसमें कोई आर्ट, उसमें कोई कल्चुर तो ही एना, आठ ही, इस एन आठ, yes, caricaturing is an art. तो कार्टुनिस्ट के दिल में या जो कार्टुनिस्ट का दिल है, लाईने खीछते खीछते, उसमें ये टाइगर का दिल कहां से पैदा हो गया कि? मिलिटन्ट बना दो. बैरिस्टर मोहनलाल करमचन गांधी का जबी महत्मा गांधी हो सकता है, तो कार्टुनिस्ट का कोई शिवसान परमूप क्यों न बन जाए? मुल जंबाल ठाकने पर आरोख है कि प्लेस की प्रती इनका रुख नेगेटिव है. आज कल अखबार वाले आपके घर के बाहर मोर्चा पर बेटने लगें, दिल्ली से आकर पत्रकार और उनकी शिकायत यह है कि जो अखबार वाले आपकी बात या आपकी पार्टी की बात नहीं मांगते, उनकी पिटाई कर दी जाती है. जो तमाशा हो गया मेरे खिलाफ शिवसाना भावन के सामने, आप पूरी लिस्ट, आप पूरे जो लोग वहां जमे थे, एकटा हुए थे, सब पूरे के पूरे लिस्ट देखिए. इसे लोगों के मुझे परवा नहीं है. आप सोचने कि दिलिप पढगांकर और गुदिन तलवालकर कॉमिनिस्ट हैं? एक डोग चीजे बाते तो छोड़ दिजे आदमी को छोड़ दिजे के पूरे के पूरे बैन, याने के दस में से आठ आथ आदमी मैं कहता हूँ, पूरे कम्मिनिस्ट है, याने के लिफ्टिस्ट, लिनिंग पोर्स लिफ्टिस्ट. इस जो ओवराल भीयविर है अबाला कोई जुलुष करते हैं, कोई गड़बड करते हैं, गवर्मन के पास जाते हैं, सेम को कोई निवेदम देते हैं, यह होती है हमारे बारे, यह तो मुसिबत है, यह मैं पूछना चाहता हूँ कि आप इसको जस्किफाइए यहां तो वहां तो गुजरात में जंब भूनी और कही अखबार के पूरी के पूरी अमारत जला दी, वही बात कलकता में हुई, यहां तो किसी की अमारत और कोई ही हमने तो किया नहीं जला दिया, यह तो पूरे, वैसे तो पत्रकारों के खिलाप मैं नहीं हूँ, क्योंकि I am also a cartoonist, that means a part of that industry or world. आप जर्नलिस्ट हैं, कार्टुमिस्ट हैं, आपने अपना केरिय फ्री फ्री फ्रेस जर्नल से शुरू किया था, उसके बावजूद कोई अखबार वाले आपके खिलाफ लिखें, आपके पार्टी ये खिलाफ लिखें, उसको freedom of expression तो होना ही चाहिए ना? फर्स उनको कहिए, freedom का स्पेलिंग क्या होता है, और उसका अर्थ क्या होता है, you must know your limits as a journalist, a responsible journalist, freedom का क्या माइना होता है, कभी हम शुरूआत करते तो आप इल्दम लगा सकते हैं, मगर शुरूआत वो लोग करते हैं, क्या हम बर्दास करें, गलत बात छपने के बाद भी है, मेरे character assassination भी होता है, मैं तो नहीं कुछ करता हूँ, मगर मेरे लोग ता है, अभी हिस्ट्री है शुरूआत कि जब भी किसी अखबार वाले में शुरूआत के खिलाफ लिखा है, तो उसकी पिटाई होता है, कितने लोगों की, ऐसे अभी पूरे के पूरे देश के पत्रकार शामिल होगे, इन में से कितने वैसे तो पंजाब में लाला जगत नारायन का खोन हो गया, उसका और दुसरे लड़के का खोन हो गया, हमारे नाकपर में पाच लोग मारे गए, पूरे के पूरे पाच फैमिली, पाच भाई थें, और उसका था एक एडिटर, इंस्पेक्ट पाच भाई लेने वाले यही अकबर वाले हैं, वो कहने लगे कि उसको क्या जरूरत थे उसको इस पर हमला करने की, प्राइविट लाइफ को सपर्श करने की, ठीक हो गया, अब उदर ठीक हो गया, और मैंने जब यह तमाच लगाया तो आप कहते है कि एक इसे मीडिया पर ह प्रूम चलता है, मेरा तमच्छा नहीं चलता है, मेरा एक लाफा नहीं चलता है इन लोगों को, मैंने को मारा नहीं, कोई बात ऐसी है कि हमारे में भी कोई कार्य करता है, ऐसे होते हैं, को उनको बरतास नहीं करेंगे, कोई मुझे पागल कहेंगे, तो कैसे कहेंगे, कैसे क आपको जो अखबार है सामना अगर इसमें किसी के खिलाफ खबर चपे और वो आकर उसके एडिटर को ऐसे धक्का मुक्य करें मारे पीटे तब आप क्या करेंगे उसको सही मानना होगा मगाँ जब तक हम हमलांए करते तो नहीं तो नहीं बरदास किया जाएगा हमला हमने किया यहने की मेरे आद इसके पर वो को बरता हो गया कि कोई लोगों ने Festival की और तापाई की तो मैं इस अमझे ड hilft नहीए है समाले ठीकतर से समाले कोई तकलिफ नहीं होगी किसी को फतर मारने से खिचर उड़ता ही है यह मत बोलो तो फतर मत मार यह की चने उड़ेगा पर जनता की अदालत में आरोग है कि उन्होंने शिवसेना में सकेंड लाइन अफ लीडरिशिप नहीं बनने दी शिवसेना यानि बाल्ठाकरे बाल्ठाकरे यानि शिवसेना आपके लावब कोई दूसरा नेता उसमें आई नहीं सकता आप मानते हैं इस बाप को? नहीं, बिल्कुल नहीं शिवसेना में दूसरी और सेकंड रैंक भी तयार हैं और जितनी पार्टी थें उन में अध्यक्ष बदलते हैं, उन में सेक्रेटरी थें ये पार्टी ऐसी है जिसमें 1966 में जब दनी थी आप प्रमुक थे और आज 26 साल से आप अकेले प्रमुक बने हुएं, अभी किसी और को प्रमुक बनने का मौका नहीं मिला? नहीं, वो, I don't have that richard democracy in my party. वो हम ही रहेंगे, जब तक मैं हूँ, और ये चुना और बिना अगया मुझे पसन नहीं, ये चुना भी बात तो मैं नहीं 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 नहीं, और बिकॉस I am there, the party has survived. ये तो सब से पहले उसकी भी कॉंगर्स त बनती है. आप लोग तंत्र में शिफास नहीं रखते हैं? नहीं, लोग तंत्र क्या होता है? गुडबाजी और ये सब चलते हैं, उनली गूपिजम, ये लोग तंत्र कहते हैं, नाम अच्छा है, मगर पार्टी को बटप मंगा पड़ता है. अब हटना होगा तो मैं खुद जाओंग मेरे दिल से पूछो, उनके दिल से पूछो, चाहे मैं नाटक करो तो भी, लोगों में मजब वापिस वापिस लाने का. तो ये मानले बाला साब कि शिफ से ना, इस बाल ठाकरे बाल ठाकरे इस शिफ से ना? आगे कर तो मैं नहीं कुछ कर सकता हूं तो आज तो है भी ऐसी हैं क्योंकि दूसरी रैंक है जैसे के मनो जुषी है, सुझे जुषी है, दर्ताजी साल्वी है, वामन रामारिक बहुत काफर इन वाल कर जबी मैं में उता तो हो बने बाते हैं सिफ से ना में आपके बेटे हैं उद्धर ठाकरे आपके ने उराज ठाकरे वो कंट्रोल करते मेरे पास बॉट नी बॉट मे वाथ ए आगे में पीछ少 अःक मेरे पास बदेए से ययो रुट की जुछ चलो आज मेरा लड़का बेठाएगा तुमारे सांपर ये मैं में ने करूगा अगर लगके मे कई जर्व iqa वाल टी हो इस आपी हुद हो सपूर्ट करते हैं अ philosophers जाता है और मेरे लड़के में कोई दम होगा तो बैठेगा दम है उसमें अभी लड़का तो है कैसे कहो नई दम है तो बन मारेगा घर में जाएंगा कि अज़ दम ठाकरे पर आरोख है कि ये ग्लामा के पीछे भागते हैं अब मेठुन चकवथी आपको डड़ी कहते हैं गोविंद आपको अंकल कहते हैं अमेठा बचन आपको बड़े भाई कहते हैं तो यह ग्लैमर के जो लोग है इस टार के लोग है इंकिपरतियाप तिप्ली अप्रोड़ा श्रीदेवी बजर का ना मड़ तो है मुझे अंकल नहीं कहते हैं लोग जानना चाहते है स्री देवी कुछ नहीं कहती है स्री देवी मिलती है मगर कुछ नहीं कहती है अच्छा है I work for them, I was in famous pictures, the staff artist पुरानी बात है in 45, 46 की बात है मैं वहाँ आर्टिस्ता, मैं शो कार्ड वगरे बनाता था वहाँ मेरी पैच्छां काफी लोग ऐसी हुई और बाद में ये सब लोग नहीं आएं लेकिन आपने इंडिस्ट्री को दो हिस्सों में बिल्कुल डिवाइड कर दिया है एक तरफ आपके दोस्त हैं में सुन चक्रवर्ती हैं अमिताब बच्चन है दूसरी तरफ शबाना हैं दिलीप कुमार हैं एक के हंगल है सुनीलदत है तो एक लोग को आप सपोर्ट करते हैं और दूसरी लोग आपसे डरते हैं दूसरी सपोर्ट जो गल्टी करते हैं वो मैं नहीं मानूंगा जब यह 12 बंप फट गे में उम्में में और पाकिस्तान दिन मनाना करते हैं कैसे मैं बडलता श्क्रूं क्या ज़रूत है लेकि यह प्लिटिक्स के शुराथ होती है मैंने सुनिये लिस से कहा या एक तो या अकलाकार का जो आपका रिष्टा है वो रखो या पॉलिटिक्स में आ जाईए लेकिन इस तरीके से फिल्म इंडिस्ट्री पर आपका कब्जा रहे सभी पर मैरा कब्स तह्म क्योंकि आप चाहेंगे जिस की फिल्म दिखाई जाए जाएजा या लगती जाए हिपर उडिंग दरू करूंगा मज़ें आप चॉली को ठीक मानते हैं इस जो झrafॉली के पीछे क्या है तो भी आप शिकायत करते रहते हैं मुझे माइलम है कि जब ये बाच गाने में बताया गया कि चोली के पीछे दिल है तो काफी लोग नाराश हो गए अच्छा में लगा उनको? नहीं क्योंकि जो चाहते हो नहीं मिला उनको एक और फिल्म थी खलनाई का जिसमें भी एक और गाना था चोली के पीछे यह तो ठीक मैंने अगा जिसमें लिए खलनाई का कि बात अप कर रहे हैं तो ठीक नहीं था उसको अप्रूव नहीं करते हैं तो कोई कांट्रोवर्स यह भात भी नहीं बनी अर जब यह वह बात क्यों ये जब सुबाज गहिए मेरे रहं हैं तो उनको भी अच्छी दून है बड़े अच्छे नहींदून है गाना अच्छा है सब कुछ अच्छा है इसा तो नहीं बाला सब जो लोग आपके घर में आते हैं, आपको रस्पेक्ट्स पे करते हैं, चाहे वो मिताब बच्चंद हो, चाहे वो सुभाज कही हो, मितुन चक्रवर्ती हो, उनको आप सपोर्ट करते हैं, चाहे वो कुछ भी करें, चाहे वो चोली के पीछे बनाएं, चाहे वो चाहे बनाएं, और बाकी लोग पासे को आपके बेज़ दो, कि उन्हों में गल्ती की है, और मेरे घर आने से वो गल्ती दूर होगी, आप बेज़ दो किसी को, देखें, तो आप उसमें बिल्कुल एख रहे हो, मैं तो बिल्कुल एदम सीधार नहीं हो, और मेरा म दिल्कुमार मेरे घर पे आके उपर मेरे तेरास पे बैठ के बियर और चना काते थे, अब वो बंद है पाला साँ? अब तो लगता है, बियर भी है, चना भी है, मगर दिल्कुमार के रास्ते बदल गए, उसकी वज़े? वज़े तो आप उनसे पूछी इतना आपका इंट् अपने देख भाल इसमें जरा काफी ध्यान रहता है, तो आपको कभी मन नी क्या कि आप फिल्म स्टार बने? बने तो विलन का ये काम मिलेगा, और क्या मिलेगा?